Hello everyone, आज हम स्टडी करेंगे क्लास सेवेंथ की पोएम चीवी। इसे लिखा है माइकल रोसन ने। माइकल रोसन जब पाँच वर्ष के थे तो उनकी मदर उन्हें स्कूल लेकर गई एडमिशन करवाने के लिए। तो वहाँ टीचर ने पूछा, माइकल तुम्हारी मम्मा तुम्हें घर पर क्या बुलाती है? तो माइकल ने जवाब दिया, वो कहती है माइकल ये मत करो, माइकल वो मत करो। माइकल रोसन जब बड़े हुए तो एक फेमस पोएट बन गए। तब उन्होंने ये पोएम लिखी चीवी। इसमें इन्होंने बताया कि बड़े जो घर पर होते हैं, हमारे पेरेंट्स हमें किस तरह से बारी बारी टोकते हैं, ये मत करो वो मत करो। आपको भी कई बार पेरेंट्स ने कहा होगा ना कि ये मत करो वो मत करो, तो उसी के बारे में उन्होंने ये पोएम लिखी है। और इसमें चीवी का मतलब होता है to chivvy means to nag, यानी कि एक ही बात को बारी बारी करने के लिए कहना या फिर टोकना। तो चलिए शुरू करते हैं पोएम की explanation. Grown up says things like speak up, Don't talk with your mouth full. Don't stare. Don't point. Don't pick your nose. यहाँ पर पोएट हमें बताते हैं कि जो ग्रोन अप्स होते हैं ना, यानी कि हमारे जो पेरेंट्स होते हैं घर पर, वो कभी तो हमें कहते हैं कि स्पीक अप यानी कि ढंग से बोलो, कभी कहते हैं don't talk with your mouth full, और कभी कहते हैं कि जब मुंह में खाना हो तब मत बोला करो, कभी कहते हैं don't stare यानी कि घूर घूर कर मत देखो, और कभी कहते हैं don't point यानी कि उंगली से इशारा मत करो, और कभी कहते हैं don't pick your nose यानी कि अपनी नोज में फिंगर मत डालो। Sit up, say please, less noise, shut the door behind you, don't drag your feet, haven't you got a hanky, take your hands out of your pockets. Parents कभी तो कहते हैं सिट अप यानी कि ढंग से बैठ जाओ, कभी कहते हैं से प्लीज़, और कहते हैं कि प्लीज़ कहा करो, बातें जब भी करते हो कुछ भी तुम्हें चाहिए तो प्लीज़ कहा करो। कभी कहते हैं लेस नॉइज यानी कि शोर मत मचाओ, कभी कहते हैं shut the door behind you, पीछे का दरवाज़ा बंद कर दो, कभी कहते हैं डोंट ड्रैग योर फीट, हम चलते हैं तो कहते हैं कि पैरों को घसीट कर मत चलो, haven't you got a hanky, और कभी हम अपना मुँह साफ करते हैं तो कहते हैं कि हैंकी से करो, और कभी कहते हैं take your hands out of your pockets, अब जब हम पॉकेट्स में हाथ डालते हैं तब भी हमें डांटते हुए बारी बारी कहते हैं कि हैंड्स को पॉकेट्स में से बाहर निकालो। Pull your socks up, stand up straight, say thank you, don't interrupt, no one thinks you are funny, take your elbows off the table, can't you make your own mind up about anything? कभी तो वो हमें कहते हैं पुल योर सॉक्स अप, अपनी सॉक्स को ऊंचा करके ढंग से पहनो। कभी कहते हैं स्टैंड अप स्ट्रेट, सीधे खड़े हो जाओ, ढंग से खड़े हो जाओ। कभी कहते हैं से थैंक यू, तुम्हें कोई तुम्हारी कोई हेल्प करे तो उसे थैंक यू कहा करो। कभी कहते हैं डोंट इंटरप्ट, इंटरप्ट यानी कि जब बड़े बातें कर रहे हो तो बीच में टोका मत करो। No one thinks you are funny, और कभी वो हमें कहते हैं कि अजीब से चेहरे मत बनाया करो, तुम्हें लगता है कि तुम फनी दिख रहे हो, मजाकिया दिख रहे हो, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और कभी वो कहते हैं take your elbows off the table, और कभी कहते हैं कि टेबल के ऊपर कोहनी टिकाकर मत बैठा करो, एल्बो मैंने कोहनी, बच्चे बैठते हैं ना टेबल पे कोहनी रख के, तो उसके लिए भी वो हमें मना करते हैं। और कभी वो कहते हैं can't you make your own mind up about anything, क्या तुम अपने दिमाग से कुछ भी नहीं कर सकते हो, तुम्हें सब कुछ समझाना पड़ता है। So this was the explanation of the poem Chivvy. कैसे लगी बच्चों आपको इसकी एक्सप्लेनेशन? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर देना। बाय।